तो नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मजे में होंगे। तो आइए आज की इस वीडियो में हम लोग देखते हैं संस्कृत में शब्द रूप कैसे याद करें। भैया बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया ये शब्द रूप ना, बहुत ज़्यादा परेशान कर लिया। मैं खुद भूल जाता था, मैं खुद भूल जाता था कि शब्द रूप कैसे याद करें। मुझे भी मास्टर साहब दो चार लाठी दिए हैं इसको लेकर कि याद करो याद करो, नहीं याद हो पाता था। अगर आपके साथ ऐसा कोई समस्या है कि शब्द रूप याद नहीं कर पाते हो तो बिल्कुल आप सही जगह पा चुके हो। यहाँ पे आपको हम गारंटी के साथ वारंटी भी देंगे, पूरा आप लोग को शब्द रूप भी याद हो जाएगा। वीडियो देखिए, ओके। देखिए तो इस वीडियो में जो है <clears throat> हम लोग आकारांत पुल्लिंग शब्द की बात करेंगे। अब एक ही वीडियो में तो कलेक्टर नहीं बना दूंगा, एक ही वीडियो में कलेक्टर बना सकते हैं नहीं ना। तो देखो भाई, आकारांत पुल्लिंग शब्द जो भी है, चाहे बालक हो, नर हो, पर्वत हो, देव हो, जो भी आकारांत पुल्लिंग शब्द में आता है ना, उस सभी शब्द रूप को आप लोग एक झटके में फटका कर सकते हो। ओके, आ जाओ। तो देख लो भाई, यहाँ पे सबसे पहले आप लोग देख लो, ये देख लो बालक, balak shabd roop देख लो, एक बार नजर दौड़ा लेना बच्चों, एक बार इसे ध्यान से देख लेना, ध्यान से कि क्या क्या है, ठीक है, क्योंकि फिर बाद में हम देखने नहीं देंगे, लिखने के लिए सिखा देंगे तो याद हो ही जाएगा। देख लो क्या क्या है, क्या क्या है, देख लो, एक बार दिमाग में घुमा लो क्या है नहीं है। देख लिया, अब हटा देते हैं, आ जाओ। तो बच्चों ये हो गया खाली, अब खाली हो गया, अब इसको भर लेना है। कैसे भरेंगे वो आप भी सीख जाइएगा कैसे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं, ठीक है। अब देखो बच्चों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, भूल जाते हैं आप लोग, लाइक कर दीजिए। ओके, आ जाओ। सबसे पहले देखिए यहाँ पे क्या लिखा रहता है, ठीक है, यहाँ पे रहता है लिखा सर बालका, बालका, ठीक है। और यहाँ पे क्या रहता है बच्चों, याद होगा आप लोग को, बालको, क्या लिखा रहता है बच्चों, बालको। फिर यहाँ पे क्या रहता है बच्चों, तो कहेंगे सर यहाँ पे तो क्या रहता है, बालका, ठीक है, बालका। ये तीन याद ही रहता है, हर किसी बच्चों को याद रहता है, है ना। देखो अब ये याद है ना बच्चों। अब यहाँ पे आ जाओ संबोधन में आठवें नंबर पे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे लिख दो हे, जो ऊपर में लिखे हो, हे बालक, ठीक है, विसर्ग नहीं लगाना है, हे बालक। यहाँ पे क्या है, बालको, यहाँ पे लिख दो हे बालको, ठीक है, ध्यान देना, जैसे हो ऊपर में वैसे लिख देना। यहाँ पे क्या लिखे हैं, हे बालका, क्या लिखेंगे, हे बालका, ठीक है, हे बालका हो गया। देखो इसमें टोटल कितने हैं, 24 है, जिसमें आपने कितना कर लिया, 6 कर लिया, 6 किया ना। अभी और करोगे, देखो दिमाग लगाओ, यहाँ पे अ है, मतलब किस अ में क्या गो, दो गो एकर, इसका मतलब ये समझो कि इसको दो बार लिखना है, ठीक है। ट्रिक ऐसे बनता है, देखो यहाँ पे लिखना है बालको, फिर से दोबारा आप लिख देना है बालको, हो गया ना, हुआ। अब देखो भयाम आता है, क्या आता है, भयाम आता है। तो भयाम में क्या गो, ए भ य म आता है ना जी, तीन गो ना, तीन बार लिख दो। क्या लिखेंगे, क्या लिखेंगे, बालक के भयाम, बालकेभ्याम, फिर तीन बार लिखना है हमको इसी चीज को, बालकेभ्याम, ठीक। फिर क्या लिखना है, बालकेभ्याम। चलो भैया यहाँ तक तो पार लग गया, कोई दिक्कत हुआ जी नहीं ना? आ जाओ आगे क्या करेंगे, अब देखो क्या होगा, अब आगे होगा बालक को बालक यो, क्या होगा यो, क्या होगा बालक यो, ठीक है, यो औकर विसर्ग यो होता, बालक यो, ठीक है। तो ये हो गया, दो गो है, फिर से दो बार लिख देना है, दो बार लिखना है, एक बार तो लिख ही दिए। देखो अब टोटल काउंट करोगे तो आपने बारह लिख दिया, चौबीस में आपने बारह खुद से लिख दिया, ट्रिक तो मैंने बताया ही नहीं, ठीक है। दो बार रहे ऊपर वाला दो बार सेम, उसके बाद भ्याम में तीन गो तो तीन बार, उसके बाद यो वाला दो बार लिखना है, ये ध्यान में रख लेना है और कुछ नहीं। आप कॉपी कलम निकाल के इस वीडियो के बाद लिखना सीखिएगा, हंड्रेड टेन परसेंट लिख लीजिएगा, गारंटी वारंटी दे रखे ना आपको, तो टेंशन किस बात की भाई, पसीना आ रहा है, चलो कोई नहीं। अब यहाँ पे आते हैं हम ट्रिक पे। ट्रिक क्या है, अम एन आई आत अश ए, इतना ही ट्रिक है। एम सॉरी अम एन आई आत अश ए, ठीक है। देख लो अब यहां से शुरू करते हैं। एम अम है ना, तो क्या हो जाएगा बालकम, बालकम कम अम। देखो बच्चों एक थी जहां पे और है तो वहां पे कुछ नहीं लिखना है, अ म अम रहे तो सिर्फ म हुआ इसका मतलब, ठीक है, ठीक है। अगर आ रहे तो आ रहे तो इसका मतलब हो गया म आकर हो जाएगा या इससे पहले आकर हो जाएगा, ये चीजें आप लोग जानते ही होंगे, ठीक। चलो इसको हम इरेज कर लेते हैं। अब देखो ट्रिक के हिसाब से हम सोचे बताते हैं आप लोग। अब देखो वहां क्या है, एन ए एन एन है ना, तो क्या लिखेंगे यहाँ पे बालकेन, क्या लिखेंगे यहाँ पे बालकेन। फिर देखो बच्चों क्या है आय, तो क्या हो जाएगा बालक, बालक लिख लो पहले, क्या है आय, तो क्या हो जाएगा बालकाय, ठीक। उसके बाद देखो बच्चों आत, क्या हो जाएगा आत है ना, तो बालकात, आत है तो बालकात, ठीक है। देखो बच्चों अब क्या है बा अस्य है ना, तो क्या हो जाएगा बालकस्य, ओके। अगला क्या है ए, तो क्या हो जाएगा ए है तो बालके, हो गया कंप्लीट। समझ में आया? अब देखो इसमें आ जाते हैं बच्चों, ध्यान देने वाली योग्य बात है, एक से दो बार लिखोगे, दूसरा तीसरा लिखोगे, आराम से याद हो जाएगा, ठीक है। अब ये नहीं कि एक ही बार में याद हो जाएगा, एक से दो बार लिखने की कोशिश करना, जो तरीका बारह को तो याद करवा ही दिया, अपने मर्जी से लिख लेना वो तरीका अप्लाई करके, ठीक है। अब देखो आन औ दो भया आनम एशु, ठीक है, तो क्या है आन, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे बालकान, आन है तो बालकान, फिर क्या है औ, औ है तो क्या हो जाएगा बालको, ठीक, दो औ करे, ठीक है। अब देखो क्या है, दो भय, तो इसका मतलब है कि बालक के के भय, ठीक है, बालक के भय, ठीक है। उसके बाद दो बार न है, दो भय, तो मतलब क्या, दो बार बालक के भय, ठीक, कोई दिक्कत। आनम तो क्या हो जाएगा बच्चों, बाल कानम, ठीक, बाल का नाम। अब क्या है एसु, तो क्या हो जाएगा बाल केसु, बाल केसु हो गया, पूरा भर दिए ना। मुझे भी याद नहीं है, मुझे भी याद नहीं है, लेकिन पूरा लिख दिया, सच्ची बता रहा हूँ। जो ट्रिक है ना जबरदस्त का ट्रिक है, ये ट्रिक है ना जबरदस्त का ट्रिक है। उसके बाद जो मैंने तरीका बताया, जो तरीका बताया कोई नहीं बताया होगा, जो तरीका मैंने बताया बच्चों, ठीक है, जो तरीका मैंने बताया ये वाला, सबसे पहले तो ये तीनों लाइन आपको याद ही होगा, अब इसमें घस सकते हैं हम, कोई दिक्कत, ये याद होगा तो ये याद हो गया, ठीक है, मैंने बताया ना बच्चों, मैंने बताया ना, कोई दिक्कत नहीं ना हुआ। अब देखो इसके लिए औकर है दो गो, तो कौकर है तो दो बार औकर, भयाम में तीन गो, तो भयाम में देखो तीन गो, भो आधा यो म, ठीक है, आधा भो यो म है ना, देखो तीन गो, सीधी बात मानो ये भी है तीन गो, तो तीन गो है तो मतलब है कि तीन बार लिखना है यो, तो दो बार तो यो आधे हो जाएगा, इसलिए बोले थे इससे पहले वाला देख लेना। तो भैया वीडियो अच्छी लगी होगी, ठीक है, पसीना पसीना तो हम हो ही गए हैं, वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, और हाँ संस्कृत में कोई भी टॉपिक, किसी भी टॉपिक में प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ कमेंट करना, मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगा। साथ में अगर इसका स्त्री वाला भी जो होगा उसको भी हम लोग देख लेंगे, जैसे लता हो जाता है, ठीक है, उसको भी हम लोग देख लेंगे। लेकिन हाँ कमेंट करना होगा, वीडियो को लाइक करना होगा, शेयर करना होगा तब। ओके, मिलते हैं वीडियो को लेके, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।